तो आज की क्लास स्टार्ट करते हैं और आज की क्लास में हम जो डिस्कस करेंगे, एक मैं आपको on the basis of transit monthly prediction निकालना बताऊंगा यूजिंग टू टेक्निक्स। और Monthly prediction जो मैं बताऊंगा ये बहुत ही सटीक है, आपको मैं बता देता हूँ, क्योंकि मैं जो प्रेडिक्शन देता हूँ रिलेटेड टू शेयर मार्केट, मेरे बहुत सारे क्लाइंट हैं, वो मेरा मेन काम है। तो जो लोग शेयर मार्केट में काम करते हैं उनको मैं Monthly prediction देता हूँ on the basis of the transit of sun. और ये मैं अपने ऊपर भी अप्लाई करता हूँ, आप भी कर सकते हैं। तो ये मैं भी बताऊंगा कि हम आने वाले वन मंथ के अंदर हमारा कैसा टाइम जाएगा और ये वन मंथ पीरियड एक्चुअल में क्या होगा। जब सन एक राशि परिवर्तित करता है, जनरली वो पंद्रह तारीख के आसपास राशि चेंज करता है, और जिस दिन भी सन राशि परिवर्तित करता है उस दिन को हम संक्रांति बोलते हैं। तो एक संक्रांति तो सबने सुना ही होगा, जिसे हम मकर संक्रांति बोलते हैं। मकर संक्रांति को सूर्य या सन मकर राशि में एंटर करता है, कैप्रिकॉन साइन में एंटर करता है। चौदह जनवरी को वो होता है करीब करीब, कभी कभार एक आध दिन आगे पीछे हो जाता है आजकल। तो चौदह जनवरी को मकर राशि में एंटर होता है सन। इसी तरीके से चौदह फरवरी के आसपास, एक दो दिन ऊपर नीचे होगा जो मैं डेट बोल रहा हूं, वो मकर के बाद आपका कुंभ या एक्वेरियस साइन में एंटर होगा। ऐसे ही चौदह मार्च को वो आपका पाइसेस या मीन राशि के अंदर एंटर होगा। ऐसे ही आपका चौदह अप्रैल को चले जाओगे तो वो मेष राशि में एंटर होगा। इन सभी दिनों को हम संक्रांति बोलते हैं। अब जब सूर्य एक राशि में एंटर होके उस राशि में जब तक रहेगा तब के बारे में मैं आपको प्रेडिक्शन करना बताऊंगा। इस प्रेडिक्शन में आप क्या कर सकते हैं, देखिए, क्योंकि आप में से बहुत सारे लोग astrology करते होंगे और बहुत सारे लोग, मुझे ऐसा यकीन है कि कुछ ट्रेडिंग वगैरह शेयर मार्केट में इन्वेस्टमेंट भी कुछ करते होंगे। और ये बहुत ही ज़्यादा सटीक है, मेरा पर्सनल एक्सपीरियंस है कि ये काम मैं कम से कम दस साल से कर रहा हूँ और बहुत सारे लोग मेरे से वो लेते हैं इसमें, इसलिए मैं आपको डिस्क्लोज कर रहा हूँ ये कि जो शेयर मार्केट में इन्वेस्ट करते हैं उनको मैं बताता हूँ और ये बहुत ज़्यादा एक्यूरेट जाती है प्रेडिक्शन। इसमें हम क्या करेंगे कि हमारा ये पूरे मंथ के अंदर लॉसेज होंगे या हमें कोई प्रॉब्लम होगी या अननेसेसरी ट्रेवल होगी, ये सारी चीजें हम इसमें पता कर पाएंगे। तो इसमें दो सबसे इंपॉर्टेंट बातें होती हैं। एक तो ये होता है कि जब हम जिस समय पर सूर्य राशि परिवर्तित कर रहा है उस समय पर हम निकालेंगे आपका चंद्रमा का नक्षत्र। जैसा मैं अभी तक आपको पढ़ाता आया हूं, जब भी कोई भी प्लेनेट राशि परिवर्तित करता है उस समय पर हम नक्षत्र देखते हैं कैसा उसका transit जाने वाला है, और फिर हम क्या देखते हैं कि वो आपका थ्री फाइव सेवन यदि हो रहा हो जन्म नक्षत्र से, तो हम ऐसा मान के चलते हैं कि उसका वो पर्टिकुलर transit के रिजल्ट उसको अच्छे नहीं मिलेंगे, मगर बाकी हैं तो उसको अच्छे रिजल्ट मिलेंगे। मैं करा के आया हूँ, मगर यहाँ पे थोड़ा सा वेरिएशन है। तो ये मैं सोलर इनग्रेस के बेस पर when sun enters into sign, तो for duration of one month for which sun remains in a given sign, आपका कैसा वो पर्टिकुलर मंथ जाएगा उसके बारे में मैं यहाँ पर transit के बेस पर प्रेडिक्शन बता रहा हूँ। It is completely transit based prediction. ना आपको कोई दशाएं देखनी है, ना कोई अंतरदशाएं देखनी है, कुछ भी नहीं देखना, only on the basis of solar ingress in a particular sign. तो इसमें करना क्या है आपको, जो मैंने पहला पॉइंट बताया कि जब सन राशि परिवर्तित कर रहा है उस समय पर आप मून की पोजीशन पता कर लीजिए। मून किस नक्षत्र में है उसको संक्रांति नक्षत्र बोला जाता है। दैट वन पर्टिकुलर नक्षत्र इज संक्रांति। और आपका जन्म नक्षत्र आपको पहले से ही मालूम होता है। ये दो नक्षत्रों की आपको जरूरत है बस। किसकी जरूरत है? हर महीने जब सन राशि परिवर्तित करेगा तो मून अलग अलग नक्षत्र में होगा, सेम में नहीं होगा। तो उस पर्टिकुलर नक्षत्र को हम संक्रांति नक्षत्र बोलते हैं। और आपका जन्म नक्षत्र इन दोनों के कॉम्बिनेशन के बेस पर हम आपके मंथली क्या होने वाला है उसको प्रेडिक्ट करेंगे। तो मैं अभी ये शेयर करूंगा और इस पर मेरे ऑलरेडी कई वीडियोस मैंने अपलोड किए हुए हैं अलग अलग टाइम पर। जब मेरा मन करता है तो मैं कभी निकालने का मेरे पास टाइम होता है तो मैं प्रेडिक्शन देता हूँ सभी के लिए। यहाँ पर आप ये प्रेडिक्शन दे सकते हो, किसी के लिए भी दे सकते हो, और ये मेरा मेरी बातों पर बिलीव करके दे सकते हो कि ये मेरा पर्सनल एक्सपीरियंस है कि ऐसा ही होता है। क्या होता है देखिए, the transit sun and monthly prediction, solar ingress into a sign oblique rashi is called Sankranti. Like sun enters Makar on 14th January, it is called Makar Sankranti. तो ऐसे ही सभी बारह राशियों की बारह संक्रांतियां होती हैं। जब सूर्य लिब्रा में एंटर होगा तो उसको हम तुला संक्रांति बोलेंगे, स्कॉर्पियो या वृश्चिक में एंटर होगा तो उसको वृश्चिक संक्रांति बोलते हैं। निकालने का तरीका क्या है? Step one, find the nakshatra of moon when sun enters a sign. जब भी सन किसी भी राशि में एंटर होता है तो आपको चंद्रमा का नक्षत्र पता करना है। अब एंटर होने का क्वेश्चन अराइज होता है, हमें कैसे पता चलेगा? एक्चुअली यदि हम astrology करते हैं तो हमें एक पंचांग भी खरीद के रखना चाहिए। पंचांग में पता चल जाता है कब कौन सा प्लेनेट किस राशि में एंटर हो रहा है और उस टाइम पर दूसरे प्लेनेट किस उसके अंदर है। So find the nakshatra of moon when sun enters in a sign. This nakshatra is called Sankranti nakshatra. Can be checked using panchang और prepare a kundli of that time. उस समय की कुंडली बना लीजिए, आप अपने मोबाइल ऐप के अंदर डालिए, आपको पता चल जाएगा सन जब जीरो डिग्री पर राशि में किसी में भी एंटर हुआ तो उस पर्टिकुलर टाइम पर आपका मून का नक्षत्र आप उसमें देख सकते हो, जो आपकी प्लेनेट की लिस्ट होती है।
स्टेप टू, फाइंड जन्म नक्षत्र of native, that is nakshatra of moon in birth chart of native. तो जन्म नक्षत्र की बात हम पहले भी कर चुके हैं, तो आपको सबको होपफुली क्लियर ही होगा। तो आपको एक तो जन्म नक्षत्र तो नोट करके रखना ही है, जिसका आपने अपने बारे में प्रेडिक्शन करनी है, तो आपको अपना जन्म नक्षत्र हमेशा याद होना चाहिए, ये क्वाइट इंपॉर्टेंट होता है। और दूसरा, जब भी सन जब आपका एक राशि से दूसरी राशि में एंटर कर रहा है, उस समय समय पर मून का नक्षत्र निकालेंगे, उसको हम संक्रांति नक्षत्र कहेंगे। अब स्टेप थ्री की यहाँ पे मैं बात करूंगा, काउंट फ्रॉम संक्रांति नक्षत्र। इसमें ध्यान रखना है, अपोजिट ही करना, जो संक्रांति नक्षत्र है उससे जन्म नक्षत्र तक काउंट करना है, उन दोनों को इंक्लूड करना है काउंट करते टाइम। मतलब जैसे आपका संक्रांति नक्षत्र थ्री है, तीसरे नंबर का है, तो वहीं से शुरू करना है, वन हो जाएगा, और उसके बाद हमें उसे काउंट करना है, दोनों को इंक्लूड करना है, ये नहीं कि बीच बीच के नक्षत्र को हम काउंट कर लें। सपोज आपका जन्म नक्षत्र अश्विन है और वो सॉरी संक्रांति नक्षत्र अश्विन है, और आपका जन्म नक्षत्र में एग्जाम्पल के लिए मान लो अश्लेषा है, तो दोनों के बीच में आप काउंट करोगे तो नाइन आएंगे। अश्विन को भी काउंट करना है, आश्लेषा को भी काउंट करना है, तो इनको आपने नोट कर लेना है, बस उस नंबर से हमारा सारा लेना देना है। तो मैं इसको फिर से रिपीट कर देता हूं बहुत ब्रीफ में कि संक्रांति नक्षत्र क्या होता है। जब सूर्य राशि परिवर्तित करता है उस समय पर चंद्रमा जिस भी नक्षत्र में होगा वो संक्रांति नक्षत्र होगा, वो सबका सेम होता है। संक्रांति नक्षत्र आप, आपका भी वो होगा, वही होगा, मेरा भी वही होगा, और किसी का भी वही होगा। दूसरा नक्षत्र होता है जन्म नक्षत्र, जो सब लोगों का डिफरेंट होगा यूजुअली। तो आपको संक्रांति नक्षत्र से जन्म नक्षत्र तक काउंट करना है और जो भी नंबर आएगी उसे नोट डाउन कर लेना है। अब नोट डाउन करने पे क्या क्या नंबर आएंगे और क्या क्या रिजल्ट मिल रहे हैं। यदि वो नंबर आती है one two three four five six seven, one से लेकर सेवन तक, इसको याद रखने का तरीका है, तो आपको मॉनिटरी गेन्स होंगे, रिकॉग्निशन एंड पावर मिलने वाली है उस पर्टिकुलर मंथ के अंदर। आप इसे वेरीफाई करके देख लेना, मॉनिटरी गेन्स होंगे during that one particular month जब आपकी एक काउंटिंग का नंबर one two three four five six seven आ रहा है। इसी तरीके से यदि नंबर आता है eight nine and ten, last के three eight nine ten first ten में, देन सॉरो एंड लॉसेस, उस पर्टिकुलर मंथ में आपको कोई दुख भरी खबर मिल सकती है, या आपको यदि आप कहीं इन्वेस्टमेंट करते हो तो वहां लॉस होने की काफी ज्यादा पॉसिबिलिटी होगी, तो थोड़ा संभल के आप इन्वेस्ट कर सकते हो, इस तरीके का काम कर सकते हो कि ऐसा नहीं कि हंड्रेड परसेंट लॉस होगा, मगर पॉसिबिलिटी बहुत ज्यादा है कि लॉसेज होंगे। इलेवन टू सिक्सटीन आता है तो अगेन हैप्पीनेस एंड प्रॉस्पेरिटी होगी। यदि इलेवन टू सिक्सटीन आता है तो हैप्पीनेस का मतलब घर के अंदर कोई अच्छे फंक्शन हो सकते हैं, आप कहीं अच्छी जगह घूमने जा सकते हो, या आपकी पसंद की चीजें आपको करने के लिए मिलेंगी, या घर के अंदर कोई इस तरीके की चीजें आएंगी जिससे प्रॉस्पेरिटी घर की बढ़े। सेवनटीन टू ट्वेंटी यदि आ रहा है तो आपको उस मंथ के अंदर डिफिकल्टीज आएंगी, किसी भी वजह से हो सकती है, घर में कोई बीमार हो सकता है, आपको कोई सैड न्यूज मिल सकती है, या जो भी रीजन है आपका 1720 आपका आ जाता है। तो ये रेड में जो मैंने लिखा हुआ है, पहले 8 टू 10 आया, फिर 17 टू 20 आया। इसके बाद यदि 21 से 25 आता है तो again money, power and happiness होगा। एंड 26 एंड 27 आएगा तो एमलेस ट्रेवल, आप ऐसी जगह जाओगे बगैर मतलब में ही, जिसको एमलेस ट्रेवल बोलते हैं। जैसे आपका कोई बाहर कोई रिलेटिव हो रहा है, उसने अपने बच्चे का बर्थडे रख लिया, आपको बुला लिया, तो अब वो आपके लिए मतलब जो बर्थडे के हिसाब से कहीं आप बाहर चल के जाओगे, सारे घर वाले ऑफिस से छुट्टी लेंगे और 2-3 दिन अपने लगाएंगे, और यदि आपका मूड नहीं है तो वो एमलेस ट्रेवल हो गया इस तरीके से, उसे भी एमलेस ट्रेवल बोलते हैं। एक आपका मूड है तो ठीक है कि भाई आप एंजॉय करने के पर्पज से जा रहे हैं तो वो एमफुल हो गया, मगर यहाँ पे एमलेस ट्रेवल होगा तो आपको बेसिकली ये ध्यान रखना है, यदि 8 9 10 आ जाता है नंबर तो सोरो एंड लॉसेज होंगे, और 17 18 19 20 ये भी खराब मान के चलेंगे। 26 27 में केवल ट्रेवल होगा आपका, बाकी उसका कोई हार्म नहीं होगा। बाकी यदि कोई भी नंबर आता है तो वो आप ये इन जनरल मान के चलेंगे कि आपके लिए ठीक ठाक रहेगा। तो यहाँ पर बेसिकली सोलर इंग्रेस के बेस पर संक्रांति नक्षत्र से जन्म नक्षत्र तक काउंट करने पर 8 9 10 नंबर आ जाता है, 17 18 19 एंड 20 आ जाता है, तो बी केयरफुल। और ये आप नोट कर लेना, मैं अभी आपको बता रहा हूं क्लास के अंदर, आप इसे अप्लाई कर लेना कमिंग मंथ से, और आपको ये लगेगा कि ये दस में टेन में से 8 टाइम्स बिल्कुल एक्यूरेट जाएगा, 2 टाइम्स हो सकता है एक्यूरेट ना जाए। तो आपने केवल केयरफुल होना है इससे। यदि आपका 8 9 10 17 18 19 20 आएगा तो आप ऑब्जर्व करोगे कि आपको बेमतलब की चीजें हो रही हैं। 26 27 आएगा तो आपको आना जाना पड़ेगा कहीं ना कहीं, ऐसे ही जाना पड़ेगा जिसका कोई ऑब्जेक्टिव नहीं है। आपको कोई सैड न्यूज मिल जाती है कहीं से तो वहां जाना पड़ सकता है, इस तरीके की चीजें होंगी। तो हम इसको on the basis of transit of sun हम Monthly prediction दे सकते हैं। ये मैंने आपको एक तरीका बताया जिसे मैं आपको एडवाइस दूंगा कि आप इसे अपनी लाइफ के अंदर भी यूज।